नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi की अन्याय यात्रा छत्तीसगढ़ में एंट्री ले चुकी है। यात्रा आज उड़ीसा से रायगढ़ पहुंची। बॉर्डर पर फ्लैग हैंड सेरेमनी हुई, फिर दरामुड़ा में नाइट हॉल्ट आज होगा। वैसे Rahul Gandhi के दिल्ली जाने के चलते 9-10 फरवरी को यात्रा विराम पर रहेगा। पर इस बीच Rahul Gandhi ने pm modi को लेकर एक ऐसा बयान दे दिया है जिससे बवाल मच गया है। Rahul Gandhi ने उड़ीसा के झारसुगुड़ा में pm modi की जाति को लेकर निशाना साधा। Rahul Gandhi ने कहा कि pm modi अन्य पिछड़ा वर्ग यानी OBC समुदाय से नहीं है। उनका जन्म Gujarat में तेली जाति में हुआ था, जो उस समय एक जनरल कास्ट थी। इतना ही नहीं, Rahul Gandhi ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इस बयान का वीडियो भी पोस्ट किया और पोस्ट करके लिखा, सच सुनो, narendra modi जन्म से OBC नहीं है, उन्हें OBC Gujarat की भाजपा सरकार ने बनाया है। वो कभी पिछड़ों के हक और हिस्सेदारी के साथ न्याय नहीं कर सकते। narendra modi जातिगत गिनती नहीं करने वाले, जातिगत गिनती कांग्रेस ही करके दिखाएगी। तो आज Rahul Gandhi के इसी बयान पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पहले बयान देना, फिर सोशल मीडिया पर लंबा चौड़ा वीडियो के साथ पोस्ट शेयर करना, ये क्या कह रहे हैं Rahul Gandhi pm modi की जाति को लेकर?
Rahul Gandhi ने एक सवाल किया कि प्रधानमंत्री narendra modi अन्य पिछड़ा वर्ग यानी OBC से नहीं आते हैं, मतलब जन्म जिस समय उनका हुआ उस समय वो OBC से नहीं थे। लेकिन सवाल एक और है, Rahul Gandhi क्या ये सवाल कर सकते हैं कि प्रधानमंत्री narendra modi हिंदू हैं या नहीं, या फिर अपने ऊपर एक सवाल ले सकते हैं कि वो किस धर्म को मानते हैं, क्योंकि धर्म होगा तो धर्म के अंदर जातियां होगी। क्या संघ के विचारधारा से जहां से ट्रेनिंग मिली है प्रधानमंत्री narendra modi की, जिस सनातन परंपरा की बात प्रधानमंत्री narendra modi करते हैं, क्या वो कभी भी जातीय आधार पर समाज को बांटने की बात को स्वीकार करते हैं? कभी भी किसी संघ वाले ने कहा कि हिंदू धर्म में अलग-अलग जातियां हैं और उन जातियों की स्थिति को वैसे ही बनाए रखना चाहिए? आगे हमेशा अगर देखा जाए तो संघ की विचारधारा रही है कि जातियां को कैसे लिया जा सकता है। एक वर्टिकल होता है, एक हॉरिजॉन्टल होता है, यानी पैरेलल समानांतर तरीके से अगर अलग-अलग जातियां हैं तो जाति सिर्फ पहचान का रूप लेती है। मतलब आपकी पहचान हिंदू धर्म में है, हिंदू हैं आप, आपके काम के आधार पर कुछ एक और पहचान दी गई है जिसमें जातीय पहचान होती है। जैसे कोई भी व्यक्ति जो होता है वो जन्म से लेकर मरने तक, मौत तक हमेशा अलग-अलग पहचानों में जीता है, और इसलिए ये कहा जाता है कि हमेशा लोग पहचान के लिए संघर्ष करते रहते हैं और पहचानों का संकट भी कभी-कभी पैदा होता है। कोई व्यक्ति पैदा होता है, उसे उसकी पहचान मिलती है कि वो उस व्यक्ति का पुत्र है, फिर धीरे-धीरे बड़ा होता है, स्कूल जाता है, उसकी पहचान बनती है, वो स्कूल का छात्र है, फिर प्रोफेशन में आता है, उसकी प्रोफेशनल पहचान बनती है। अलग-अलग कामों के आधार पर पहचान निर्धारित होते हैं। इसको क्लैश ऑफ आइडेंटिटी भी कहा जा सकता है कि जिस तरीके से लोग अपने अंदर के कई पहचानों में से तय नहीं कर पाते कि हमारी असली पहचान क्या है। लेकिन ये कंफ्यूजन प्रधानमंत्री narendra modi के अंदर नहीं रही। अगर वो घर से निकले, संन्यासी बने, कई आश्रमों में गए, तो क्या उनके अंदर इस बात के लिए कंफ्यूजन थी कि हम किसी हिंदू संत के बदले कहीं चले जाते हैं मजार पे, किसी मौलाना के पास चले जाते हैं, वहां से भी शिक्षा मिल जाएगी, चर्च के पादरियों के पास जाकर ज्ञान लेते हैं कि बाइबल में क्या लिखा हुआ है, हमें अपने अंदर की पहचान को दिखाना है, बताना है कि हम हैं कौन। उन्होंने हमेशा उन संतों के आश्रमों में जाना स्वीकार किया जो सनातन परंपरा को मानते हैं। उसके बाद वो संघ में शामिल हुए। संघ में भी जाति की व्यवस्था नहीं थी, जातीय आधार पर किसी की पहचान नहीं थी, बल्कि वहां पर हिंदू के आधार पर पहचान थी। सनातन परंपराओं का पालन करते हैं कि नहीं, हिंदुओं के प्रति आपकी विचारधारा क्या है, जातीय समाज जो बटी हुई है जिसमें ऊपर से नीचे तक बना दिया गया है कि एक कैटेगरी है, उस कैटेगरी को तोड़ना है, सबको एकजुट करना है। अब सवाल उठता है, Rahul Gandhi की पहचान क्या है? धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर? अगर धर्म के आधार पर देखें तो Rahul Gandhi अपने आप में एक कंफ्यूज्ड परिवार में है, जिसे पता ही नहीं है कि हमने कब कौन सा धर्म माना। अगर नेहरू की बात करें, जो कि मोतीलाल नेहरू से पहले के हैं, जवाहरलाल नेहरू के पिता मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू से पहले की पहचान जम्मू कश्मीर में कहते हैं भाई ब्राह्मण परिवार में कश्मीरी पंडित हैं। ये अभी भी कंट्रोवर्शियल है कि जब नेहरू का परिवार कश्मीर से यहां आया था तो वो हिंदू था या मुसलमान था, इनकी परंपराएं जड़ें हिंदू थी या फिर मुस्लिम थी। यहां पर आए, आपने उन मुस्लिम शासकों से कुछ जमीन ली, उसके दरबार में हाजिरी लगाए और उसके बाद नहर किनारे बसने के कारण आपने शहर जो अपना सरनेम बदला वो नहर से नेहरू बना लिया। ये कोई हिंदू परंपराओं में नहीं है। आप नहीं देखेंगे कि कश्मीर में कोई भी ब्राह्मण परिवार है वो कौल रखता है, वो टिक्कू या वहां के स्थानीय सरनेम होते हैं, लेकिन वो नेहरू सरनेम कहीं नहीं दिखे।
अगर वो pm modi की जाति पर सवाल खड़े हो करेंगे तो Rahul Gandhi की जाति पर सवाल खड़ा होना ही चाहिए।
पहले तो धर्म पर सवाल खड़ा होना चाहिए। अगर धर्म होगी तभी तो जाति होगी। अगर धर्म पर सवाल खड़ा किया जाए तो उसके बाद हुआ क्या, जवाहरलाल नेहरू ये कहते थे हम हिंदू मुसलमान किसी की बात ही नहीं है, हम तो तार्किक धर्म को मानते हैं। अब तार्किक धर्म कौन सा है? तो फिर आपने हिंदू सनातन परंपराओं को छोड़ दिया, आप हिंदू नहीं रहे। श्रीमती इंदिरा गांधी आई, उसके बाद उन्होंने चाहे तो मुसलमान कहें या पारसी कहें, फिरोज खान से शादी की, फिरोज खान फिरोज गांधी बन गए। इंदिरा नेहरू प्रियदर्शनी जो थी वो गांधी बन गई। अब इन लोगों के आगे की परंपराएं क्या है? इंदिरा गांधी के बाद ये राजीव गांधी शादी किए सोनिया गांधी से। वो क्रिश्चियन महिला, बचपन से ही वो क्रिश्चियनिटी को देखती रही। उसके बाद यहां आने के बाद कहीं ऐसा नहीं है कि हिंदुस्तान आने के बाद भी वो लंबे समय तक तो इटली की नागरिक रही, यहाँ की नागरिकता नहीं ली। जब कांग्रेस में एंट्री हुई नागरिकता बदलनी थी, क्योंकि ड्यूअल सिटीजनशिप था नहीं, तो उन्होंने नागरिकता ली, लेकिन उसने धर्म बदला। इसका रिकॉर्ड है कहीं कि किसी धर्म परिवर्तन किया आपने? अपने पति यानी राजीव गांधी के धर्म यानी उनके भी धर्म पर कंफ्यूजन, आप पारसी हैं, मुसलमान हैं, हिंदू हैं, ये कंफ्यूज रहा। एफिडेविट पर लिखवाने से नहीं होता है, आपकी आस्थाएं उसी परंपरा का एक हिस्सा होती है। उसी के बाद ये Rahul Gandhi अब पैदा हुए हैं, हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, मुसलमान हैं, ये खुद ही कंफ्यूज्ड हैं। लेकिन खैर,
लेकिन जब pm modi के सरनेम को लेकर Rahul Gandhi ने सवाल खड़े किए थे तो उनकी सांसदी तक चली गई। अब जाति को लेकर इस तरह के बयानबाजी कर रहे हैं बीजेपी तो आग बबूला है। क्या इस तरह के बयान देना Rahul Gandhi को भारी पड़ सकता है?
बिल्कुल सजा होनी चाहिए, फिर से सजा होनी चाहिए। सवाल अभी भी वहीं पर है, क्योंकि आपने क्या कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi जन्म लिए थे तो तेली गंची जाति जो है वो OBC कैटेगरी में नहीं आता था। अब Rahul Gandhi अपने इर्द गिर्द के उन मूर्ख सलाहकारों से पूछे कि जब क्राइटेरिया बटा था, अन्य पिछड़ा वर्ग OBC की बात करते हैं, ये अन्य पिछड़ा वर्ग में कास्ट कहां है? इसमें वर्ग ग्रुप की बात आई है, OBC है जो अदर बैकवर्ड क्लास है, कास्ट नहीं है, ये अन्य पिछड़ा वर्ग है। उस वर्ग के अंतर्गत जातियों को शामिल किया गया। काका कालेलकर की आयोग आई, उस समय 1953 में यह बताया गया कि हिंदुस्तान में अलग-अलग जातियां हैं और 3000 से ज्यादा जातियां हैं जिसकी आर्थिक स्थिति खराब है, तो उनको उनके पिछड़ेपन के आधार पर समाज की मुख्य धारा में शामिल करने के लिए आपको जातीय आधार पर वर्ग बनाना पड़ेगा। फिर क्यों नहीं अलग-अलग जातियों का दिया जाता रिजर्वेशन, अलग-अलग जातियों को मिलाकर एक वर्ग क्यों बनाया गया?
अन्य पिछड़ा वर्ग। अब अन्य पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत आया कि अति पिछड़ा वर्ग बनाओ, बिहार में भी बना ईबीसी। अब ईबीसी OBC की बात जो हो रही है वो तो 1990 में जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट पार्लियामेंट में पेश किया गया और वीपी सिंह ने उसे पास करवा के रिजर्वेशन की बात की, 27% रिजर्वेशन निर्धारित हुआ अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए। तो क्या pm modi 1990 से बाद पैदा हुए? ये Rahul Gandhi और उनके टीम के मूर्खों की टोली को समझना चाहिए कि जब ये वर्ग OBC की बात जो तुम कर रहे हो, वो वर्ग जब निर्धारित बाद में हुआ, उसमें जातियां शामिल की गई, तो उसके बाद जो मंडल कमीशन की रिपोर्ट है, ये इसकी टीम को देखना चाहिए कि उसमें 150 OBC पिछड़ा वर्ग की जातियों का जिक्र किया गया है Gujarat के अंदर। पूरे देश के अंदर तो 2800 से ज्यादा जातियों का जिक्र किया गया है और उससे पहले 5800 जातियों का OBC के अंदर जिक्र किया गया था पिछड़े वर्ग में। लेकिन 150 जातियां जो है उसके अंदर, उसमें माइन्यूट तरीके से देखें कि जो वैश्य की बात करते हैं मोदी, वैश्य में कई जातियां होती है, तेली हुए, बनिया हुए, साहूकार हुए, मारवाड़ी हुए, ये अलग-अलग व्यापारी वर्ग है। उसमें से तेली गांची वर्ग जो था, जो जाति थी, वो 150 जातियों में शामिल थी, जिसको मंडल कमीशन में पिछड़ा वर्ग बताया गया था और जो OBC के क्राइटेरिया में आया था। लेकिन उसके बाद की बात करते हैं, पिछड़ा वर्ग की बात है, अभी भी OBC वर्ग में कई जातियां शामिल हो रही है, अति पिछड़ा वर्ग में कई जातियां शामिल हो रही है। जैसे बिहार में ही पिछड़ा वर्ग को दो कैटेगरी में बांट दिया गया, अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग। दलित को दलित और महादलित में बांट दिया गया ताकि रिजर्वेशन का सही उपयोग किया जाए, सही फायदा इन लोगों को दिया जाए। लेकिन अगर कोई 70 साल के व्यक्ति को बोले कि तुम पैदा हुए नहीं थे इस जाति में, बाद में तुम्हारी जाति को इसमें शामिल कर दिया गया, 70 साल पहले ही निर्धारित ही नहीं हुआ था, तो फिर शामिल कैसे किया जाता? जब निर्धारित होना शुरू हुआ, शामिल किया गया, पिछड़ा वर्ग तो था। क्या pm modi किसी जमींदार परिवार के थे? जो हिंदुस्तान के अंदर बात की जाती है, अगर जातीय व्यवस्था के अंदर, हिंदू, हिंदुओं के जातीय व्यवस्था के अंदर, तो क्या pm modi ब्राह्मण हैं? Rahul Gandhi ब्राह्मण हैं? क्या pm modi ठाकुर हैं या कायस्थ की श्रेणी में आते हैं? pm modi क्या हैं? pm modi तेली समुदाय से आते हैं, यानी कि जिस जाति का काम तेल बेचना पेरना हो, और इस जाति के वर्ग को पिछड़ा वर्ग में शामिल किया गया। अब ये OBC की बात हो गई, लेकिन Rahul Gandhi ने इससे भी ज्यादा घटिया बयान दिया है जिसके लिए उसे कटघरे में खड़ा किया जाएगा, फिर से सजा होनी चाहिए। और वो है कि क्या pm modi को आपने कभी दलितों से हाथ मिलाते देखा, OBC से हाथ मिलाते देखा? अरे बेवकूफ, ये समझो कि ये pm modi वही हैं जो हाथ नहीं मिलाए, बल्कि उन दलितों, साफ करने वाले लोगों, कूड़ा कचड़ा साफ करने वाले लोगों के पैर धुले थे, पैर फूल बरसाए, पैर धुले, तुम हाथ मिलाने की बात करते हो।
बिल्कुल, फूल बरसाए इस पे।
ये वही Rahul Gandhi है जो चलते फिरते अगर किसी से हाथ मिलाता है तो बगल में सैनिटाइजर लेकर खड़ा रहता है उसके पास एक आदमी, उसके बाद वो हाथ साफ करने में लग जाता है, क्योंकि तुम सामंती सोच के सामंती परिवार से आए हो, जिस परिवार में जवाहरलाल नेहरू पैदा हुए, जो पैदा हुए थे तो मोतीलाल नेहरू के घर में कार, उस समय बड़ी कोठी, महलनुमा घर, और उसके बाद नेहरू विदेश में गए पढ़ने, कहां पढ़ते थे? लंदन में, पेरिस से कपड़ा धुला के आ रहा है, गुलाब का फूल कोट में रखे हुए। उस जमींदार परिवार में पैदा होके तुम उस मानसिकता से ग्रसित हो कि तुम्हें समझ नहीं आता कि एक पिछड़ा वर्ग होने का दर्द क्या होता है। ये सेंसस करवाने की बात करता है। तो इसलिए जो टिप्पणी इसने की है, Rahul Gandhi ने जिस तरीके से अपमानित करने की कोशिश की है, ये फिर से जाएगा, क्योंकि ये मोदी सरनेम जैसा ही है। जिस तरीके से सारे मोदी समुदाय को Rahul Gandhi ने अपमानित किया था, तेली समुदाय को अपमानित कर रहा है। वो सरनेम था, ये जाति है, और ये जातीय आधार पर जिस तरीके की टिप्पणी की गई है, और वो एक ऐसे व्यक्ति के लिए जिसने कभी सरेआम मंच पर यह नहीं कहा कि हम इस जाति से हैं, कभी pm modi ने कहा? उन्होंने ये बार-बार कहा कि हम एक गरीब परिवार में पैदा हुए, हमारा परिवार गरीब था, हम कभी चाय बेचा करते थे, हमारी आर्थिक स्थिति ऐसी थी। उन्होंने ये कहा कभी कि हम तेली थे, हम बनिया थे, हम यादव थे, हम कुर्मी थे, कोयरी थे, ये जो सारे नेता आजकल बोलते चलते हैं। उन्होंने अपने आर्थिक आधार पर अपने आकलन बताया कि कैसे एक गरीब परिवार का लड़का कहीं पहुंच सकता है। तुम्हारे अंदर भी ये महत्वाकांक्षा होनी चाहिए। गरीबी में पल रहे हर व्यक्ति कभी भी किसी भी स्तर पर इस हिंदुस्तान में किसी भी पद पर पहुंच सकता है। Rahul Gandhi को इसे समझना चाहिए। और जो जातीय की बात है, तो क्या अभी जो pm modi ने कहा कि हिंदुस्तान के अंदर दो ही जाति है, एक गरीब एक अमीर, अब वो गरीबी की बात अपनी किए, अपनी जाति की बात नहीं किए। ये Rahul Gandhi OBC OBC की बात करके, सेंसस की बात करके, अधिकारों की बात करके अपने पूर्वजों को पहले गाली दे रहा है। इंदिरा गांधी ने ऐसा क्यों नहीं किया? क्या इंदिरा गांधी को ये गाली नहीं पड़ रही है कि तुमने सेंसस क्यों नहीं करवाया? मनमोहन सिंह के समय में क्या सोए हुए थे? सेंसस क्यों नहीं करवाया जातीय आधार पर? जवाहरलाल नेहरू से लेकर इंदिरा गांधी से लेकर अपने स्वर्गीय पिता राजीव गांधी से पूछो एक बार कि इस समय तक अभी तक सेंसस क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जाति की अवधारणा 1947 के बाद तो नहीं हुई, हिंदुस्तान में जातियां पहले से थी। इसलिए इस बार Rahul Gandhi को लंबा फंसना है और इसे सीधे मंच से घसीट कर तिहाड़ में भेजना चाहिए, क्योंकि ये फ्रस्ट्रेशन में पागल हो गया है और इसी के कारण ये अभी ऐसा व्यवस्था करने लगा है कि किसी तरीके से सत्ता पाने के लिए देश तोड़ना भी पड़े तो उसको तोड़ दो, समाज को तोड़ दो। जैसा प्रधानमंत्री पिछले दिनों भाषण में उन्होंने कहा कि कांग्रेस अब देश को, समाज को तोड़ने में लगी हुई है। इसलिए इस पागलपन का इलाज अब सरेआम घूमना नहीं है, बल्कि इसे सीधे जेल के अंदर डालो, तभी इसके पागलपन का इलाज हो सकता है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi ने उड़ीसा में अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा में pm modi पर खुद को OBC बताने को लेकर लोगों को गुमराह करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि pm modi का जन्म घांची जाति के एक परिवार में हुआ था, जिसे गुजरात में बीजेपी सरकार के कार्यकाल के दौरान OBC की सूची में शामिल किया गया। राहुल के इस बयान पर बीजेपी आग बबूला है और अब इस बयान पर भी कार्रवाई की मांग की जा रही है। तो कुल मिलाकर Rahul Gandhi एक बार फिर अपने बयान में बुरे फंसते नजर आ रहे हैं। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।